UP कानपुर देहात में फौज से रिटायर्ड शराबी बेटे ने पिता को मामूली सी बात पर गोली मार दी। गोली लगने से परिजनों में मचा कोहराम। सूचना पर पहुंची पुलिस ने आरोपी बेटे को किया गिरफ्तार। मामला कानपुर देहात के सिकंदरा थाना क्षेत्र के नसीरपुर गांव का है, जहां बताया जा रहा है कि फौज से रिटायर्ड अशोक शराब के नशे में पिता लालाराम और भतीजे के साथ टीवी देख रहा था। तभी पिता लालाराम ने टीवी बंद करने के लिए बेटे अशोक से कहा। बेटा शराब के नशे में पिता से झगड़ने लगा। तभी शराब के नशे में बेटे अशोक ने अपनी लाइसेंस बंदूक से पिता लालाराम को गोली मार दी, जिससे पिता की मौत हो गई। वही गोली की आवाज से घर में हड़कंप मच गया। आनन फानन में सभी लोगों ने लालाराम को अस्पताल में भर्ती किया, लेकिन उसकी पहले ही मौत हो चुकी थी।
देखिए, ये घटना जो है नसीरपुर गांव की है और इसमें श्री लाला राम जी जो थे वो उनकी उम्र अस्सी वर्ष है और वो अपने पुत्र और पोते के साथ मौजूद थे। तो घटनाक्रम ये हुआ कि लाला राम के जो पुत्र हैं अशोक कुमार, ये एक्स आर्मी मैन है और ये शराब के नशे में थे और इनका जो लाला राम जी थे, इनके दूसरे पुत्र मनोज का पुत्र वहाँ पर ऋषभ कटियार भी मौजूद था। टीवी को जो है बंद करने को और चलाने को लेकर के दोनों में विवाद हुआ। इसी विवाद में जो ये अशोक कुमार थे, इन्होंने अपने पिता की यानी लाला राम की गोली मारकर जो है हत्या कर दी है। इसमें तत्काल अभियोग पंजीकृत कर लिया गया है। मृतक का पंचनामा करा के पोस्टमार्टम की कार्रवाई की जा रही है। अभियोग पंजीकृत कर लिया गया है और अभियुक्त की गिरफ्तारी कर ली गई है और जो इसमें आला कत्ल डीबीवीएल बंदूक थी जो डबल बैरल, उसे भी हम लोगों ने बरामद कर लिया है।
वहीं सूचना पर पहुंची पुलिस ने आरोपी बेटे को गिरफ्तार कर लिया है और मामले की जांच की जा रही है।